अस्सलाम वालेकुम dear students and welcome to Ahmad coaching. मैं हूं आपकी टीचर डॉक्टर अनम और आज हम पढ़ने जा रहे हैं differencebetweentendonsandligaments के बारे में। Tendons और ligaments दोनों ही कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं। कनेक्टिव टिश्यूज़ का मतलब है कि ये ऐसे टिश्यूज़ हैं जो दो चीज़ों को आपस में कनेक्ट करते हैं या जोड़ते हैं। अगर आप tendons की बात करें तो tendons जोड़ती हैं muscles को बोन्स या हड्डियों के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास एक बोन है या हड्डी है और यहाँ पर हमारे पास muscles आ जाते हैं। इस मसल को इस बोन के साथ जोड़ने के लिए tendon काम करती है। ये वाला हिस्सा जो है ये tendon है। तो इसका मतलब है कि tendon एक ऐसा कनेक्टिव टिश्यू है जो कि muscles को हड्डियों के साथ जोड़ देता है। जबकि दूसरी तरफ लिगामेंट का काम यह है कि उसने हड्डी को हड्डी के साथ जोड़ना है या बोन को बोन के साथ जोड़ देगा। ख़ास तौर पर जॉइंट्स में जहाँ पर दो हड्डियाँ आपस में मिलती हैं वहाँ पर लिगामेंट जो है वो उन दोनों को आपस में जोड़ने का काम करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास एक बोन है और यहाँ पर हमारे पास दूसरी बोन है। इन दोनों बोन्स को आपस में जोड़ने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास लिगामेंट पाया जाता है। तो लिगामेंट ने क्या करना है कि हड्डी को हड्डी के साथ जोड़ दे, जबकि tendon क्या करेगा कि वो मसल को बोन के साथ जोड़ देगा। तो ये इन दोनों के दरमियान सबसे बड़ा डिफरेंस आ जाता है। अगला डिफरेंस दोनों के दरमियान ये है कि tendons नॉन इलास्टिक होते हैं और टफ होते हैं। नॉन इलास्टिक का मतलब ये है कि इनके अंदर इलास्टिसिटी नहीं होती। जैसे हमारे पास रबर बैंड होता है, अगर हम रबर बैंड को खींचते हैं तो वो कितनी दूर तक चला जाता है। Tendons के अंदर ये एबिलिटी नहीं होती। अगर आप tendon को खींचेंगे तो वो नहीं खींचेगा, इसीलिए इसको हम कहते हैं कि ये नॉन इलास्टिक है। इसके अलावा tendon बहुत टफ या मजबूत होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन दोनों कामों का क्या फ़ायदा होगा कि यहाँ पर मसल जब हड्डी के साथ जुड़ता है तो हमें पता है कि हमने muscles के साथ काम करना होता है, ठीक है। फ़र्ज़ करें आपने एक वज़न को उठाया, इसका मतलब है कि आपके मसल के ऊपर ज़ोर लगा है। अगर इलास्टिक होता यहाँ पर हमारा tendon तो उसने muscles के साथ साथ उसने भी खिंच के लंबा हो जाना था, ठीक है। और इसका क्या नुकसान होना था कि आपके मसल की मूवमेंट ख़राब हो जानी थी। इसके साथ साथ अगर ये टफ ना होता या मजबूत ना होता तो यहाँ से वो आराम से टूट भी सकता था, जिसकी वजह से आपके मसल ने आपकी हड्डी से अलग हो जाना था और जो वज़न आप उठा रहे थे आप कभी भी नहीं उठा पाते। तो इन दो खसूसियात की वजह से tendon जो है वो मजबूती देता है मसल को और उसकी मूवमेंट को हड्डियों के साथ। दूसरी तरफ अगर हम ligaments को देखते हैं तो ligaments इलास्टिक होते हैं। इलास्टिक का मतलब वही है कि अगर आप इसको खींचते हैं तो ये रबड़ की तरह खिंचता जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ ये स्ट्रॉन्ग भी होते हैं। अब इसके इलास्टिक होने का हमें क्या फ़ायदा है? हमें पता है कि ये जोड़ के ऊपर या ज्वाइंट के ऊपर पाया जाता है।
जॉइंट्स का तो हमें पता है कि भाई उन्होंने हरकत करनी है। अब हरकत करने के लिए एक हड्डी को दूसरी हड्डी से दूर जाना पड़ेगा। अगर यहाँ पर ये इलास्टिक ना होता तो इसका मतलब ये है कि आपकी हड्डियाँ हरकत ना कर पाती और जैसे थी वैसी के वैसे रह जाती। तो इलास्टिक होने का फ़ायदा ये है कि आराम से आपका बाजू जो है वो मुड़ सकता है। और स्ट्रॉन्ग ये इसलिए है कि आप जितना मर्ज़ी ज़ोर ज़ोर से अपने बाजू को जो है वो मोड़ लें, आपकी जो हड्डियाँ हैं वो एक दूसरे से जॉइंट से टूटती नहीं है या दूर नहीं होती। तो इस वजह से ये स्ट्रॉन्ग या मजबूत है। इसके बाद आ जाता है कि हमारे एक मसल या ईच मसल के पास सिर्फ और सिर्फ एक tendon होता है, यानी कि एक मसल ने अगर हड्डी के साथ जुड़ना है तो उसके पास एक ही tendon होगा। अगर दूसरा मसल जुड़ना चाहता है हड्डी के साथ तो उसको अपना tendon लाना पड़ेगा और ला के उसके साथ अटैच करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर हम Ligaments को देखें तो हर जॉइंट के ऊपर या जोड़ के ऊपर बहुत सारे Ligaments पाए जा सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि कितने Ligaments की ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास ये जॉइंट है तो यहाँ हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास ये एक लिगामेंट है और इसके साथ साथ ये एक और लिगामेंट है, यानी कि दो लिगामेंट एक जॉइंट पे हमें नज़र आ रही हैं। तो इसी तरह से डिपेंड करता है कि आपके पास कौन से जोड़ को आप स्टडी करें, वहाँ पर कितने Ligaments हैं, लेकिन हमेशा लिगामेंट बहुत सारे आपको देखने में मिलेंगे। फिर आ जाता है कि tendon जो है वो सफ़ेद रंग का होता है, जबकि हमारे पास लिगामेंट जो है वो येलो या पीले रंग का पाया जाता है। अगर आप फाइबर्स को देखें tendon के अंदर तो वो फाइबर्स पैरेलल बंडल की सूरत में पाई जाती हैं, यानी कि इस तरह से सीधी सीधी लाइनें एक दूसरे के साथ जा रही होती हैं और ये आपस में मिलकर बंडल बना देती हैं और वो बंडल्स जो हैं वो कनेक्टिव टिश्यू या Tendons बनाते हैं। यानी पर अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो हमारे पास इस तरह से यहाँ पैरेलल फॉर्म के अंदर फाइबर्स पाई जाएंगी, जबकि लिगामेंट के अंदर ये पैरेलल फाइबर्स जो हैं वो नहीं पाई जाती, यानी कि हमारे पास इस तरह की फाइबर्स लिगामेंट में नहीं मिलेंगी। अगर क्लासिफिकेशन की बात करें तो Tendons की कोई भी क्लासिफिकेशन नहीं है, यानी कि एक ही तरह की tendon है और वही हर जगह पर muscles को हड्डियों के साथ जोड़ रही हैं। लेकिन अगर आप Ligaments की बात करें तो आपके पास तीन तरह की क्लासिफिकेशन आ जाती हैं या तीन तरह की टाइप्स आ जाती हैं, जिसमें हमारे पास आर्टिकुलर लिगामेंट, रेमनेंट Ligaments और पेरिटोनियल Ligaments आ जाती हैं। आखिरी डिफरेंस tendon और लिगामेंट के दरमियान ये है कि tendon के अंदर कम प्रोटियोग्लाइकन का कंटेंट पाया जाता है। प्रोटियोग्लाइकन क्या है? प्रोटियोग्लाइकन जो है वो एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसके अंदर प्रोटीन और शुगर मॉलिक्यूल्स ये दोनों एक दूसरे के साथ जुड़कर एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल या एक ऑर्गेनिक कंपाउंड बना देते हैं। अब ये वाले प्रोटियोग्लाइकन्स जो हैं वो tendon के अंदर कम पाए जाते हैं, जबकि प्रोटियोग्लाइकन का कंटेंट Ligaments के अंदर ज़्यादा होता है। तो ये था हमारा आज का lesson differencebetweentendonsandligaments के ऊपर। अगर इससे रिलेटेड आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, मेरे channel को subscribe करें और इस video को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपको अगली video में।